क्या एक कामी व्यक्ति भगवान krsna को प्राप्त कर सकता है? वेल, टेक्निकली तो कर सकता है, क्योंकि हम भगवान की लीला में देखते हैं कुब्जा, कुब्जा कामी थी, काम वासना थी। काम वासना से उसने भगवान को अप्रोच किया। krsna बलराम मथुरा आए थे कंस के मल्लयुद्ध में पार्टिसिपेट करने, और कुब्जाई कुब्जा ने प्रपोज किया कि भाई मेरे साथ आप चलिए। krsna ने कहा बाद में आऊँगा। बाद में आई वो, बाद में भगवान कुब्जा के पास आए और काम वासना से उसने भगवान को अप्रोच किया। भगवान ने उसका अपना स्पर्श देके उसको शुद्ध कर दिया। तो भगवान की प्राप्ति तो काम वासना से हो सकती है, हाँ भगवान की प्राप्ति ahankar से नहीं हो सकती। इसलिए सारे शास्त्र कह रहे हैं कि कामी, क्रोधी, लोभी ये फिर भी प्राप्त कर लेंगे भगवान को, मगर अहंकारी नहीं कर पाएगा। अहंकारी मतलब जो कि मैं और मैंने में पड़ा है, जो कि जो कि भगवान की बात मानता नहीं, जो कि भगवान की बात स्वीकार नहीं करता, जो भगवान को स्वीकार नहीं करता। ये व्यक्ति कामी हो सकता है, जैसे हम लोग भी हैं, मगर हम भगवान की बात मानते हैं, भगवान का नाम लेते हैं, उनकी शरण में हैं, तो भगवान स्वीकार करते हैं। हाँ, वो बात अलग है कि कामी व्यक्ति krsna को प्राप्त कर सकता है, मगर krsna प्रेम प्राप्त नहीं कर सकता। अहंकारी व्यक्ति तो krsna को भी प्राप्त नहीं कर सकता, वो तो रिजेक्टेड है। कामी व्यक्ति एक्सेप्टेड है, और कुब्जा के केस में तो उसने प्राप्त भी कर लिया भगवान को। तो कामी व्यक्ति को भगवान एक्सेप्ट करते हैं, अपनी शरण में रखते हैं, कभी-कभी प्राप्ति भी करा देते हैं। मैं कहा प्रेम प्राप्त करने का अलग विषय है, krsna प्राप्त करना, krsna प्रेम प्राप्त करने दो अलग विषय है। krsna प्रेम प्राप्त करने के लिए तो ahankar से तो मुक्त होना ही चाहिए, मगर काम वासना से भी मुक्ति चाहिए। जब तक काम वासना है तब तक ना वह krsna है ना राम है। सो इसलिए इसलिए आ, आ, इसलिए जब काम वासना धीरे धीरे ख़त्म होती है, जब हृदय शुद्ध होता है, धुनौती वर्ड यूज़ करें, जब हृदय धुल जाता है इन गंदगियों से, तो भगवान का प्रेम मिल जाता है। इसलिए हमारा टारगेट भगवान नहीं है। ये क्वेश्चन जो है कि क्या काम वासना से भगवान की प्राप्ति हो सकती है, ये क्वेश्चन खैर हमारी डिक्शनरी में है नहीं। हमारी डिक्शनरी में तो है क्या krsna प्रेम मिल सकता है काम वासना के साथ, वो नहीं मिल सकता। उसके लिए तो काम वासना से शून्य होना पड़ेगा। बट प्रश्न ये है ना कि krsna प्रेम प्राप्त करने के लिए काम वासना से शून्य कैसे हो? खुद तो नहीं हो सकते, उसके लिए तो krsna की ही मदद चाहिए होगी। इसलिए हम krsna की मदद से, krsna के नाम की मदद से, उनके भक्ति की मदद से हम काम वासना ख़त्म करते हैं। और काम वासना जब ख़त्म हो जाती है तो वहाँ krsna के लिए प्रेम प्रकट हो जाता है। ये पूरा विज्ञान है। अगर हम इसको समझेंगे तो हम भक्ति में आगे बढ़ पाएंगे। एक बात ध्यान रखिए, सबसे पहले अपने पे ahankar पे काम कीजिए।
ahankar, ahankar शून्य होवे, ये भक्ति विनोद ठाकुर सॉन्ग लिख रहे हैं, पावे प्रेम धन। ahankar जब ख़त्म हो जाता है तब हम स्पिरिचुअल लाइफ में धीरे धीरे आगे बढ़ जाते हैं, तब फिर काम वासना का भी सॉल्यूशन हो जाएगा, सब सारे सॉल्यूशन हो जाएंगे। और ahankar का मतलब है कि हम भगवान और वैष्णव की बात माने दीनता से और उसको एज it is अपने जीवन में अप्लाई करने की कोशिश करें, तो सारे सॉल्यूशन हैं। भगवान भी प्राप्त होंगे, prem भी प्राप्त होगा और फिर अंत में मृत्यु के बाद उनके पास हमेशा हमेशा के लिए चले जाएंगे।